जय माता दी दोस्तों, करवा चौथ 24 अक्टूबर 2021 रविवार वाले दिन इस बार जो करवा चौथ का त्योहार है वो मनाया जाएगा। आप सबको, जितनी भी माताएं बहनें इस वीडियो को देख रही हैं, आप सबको करवा चौथ की लख लख बधाइयां, बहुत सारी शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी जोड़ी को सलामत रखे और आपका जो करवा चौथ है वो हमेशा के लिए बना रहे। आप अपनी पति की लंबी आयु के लिए अपनी जीवन पर्यंत ये जो व्रत है ये करती रहें। इसी आशीर्वाद के साथ दोस्तों आज का जो वीडियो है वो मैं शुरू कर रही हूँ। बहुत सारी दोस्तों ऐसी माताएं बहनें हैं जो करवा चौथ वाले दिन ही पीरियड से, महामारी से, मासिक धर्म से ग्रसित हो जाती हैं। मतलब उनको जैसे ही करवा चौथ आने वाला होता है वो उनको जो पीरियड्स है वो आ जाता है या उनको दो तीन दिन पहले आ जाता है, जिससे उनका जो मन है वो भ्रमित हो जाता है, क्योंकि पूरा साल इंतज़ार करती हैं वो करवा चौथ का और आखिरी में आते आते उनका जो पीरियड्स है, जो मासिक धर्म है वो आ जाता है, जिसके कारण से वो पूजा नहीं कर पाती हैं और उनके मन में कई सारे विचार आते हैं कि पूजा करें पीरियड्स में कि ना करें, क्या श्रृंगार करें, मेहंदी लगाएं कि ना लगाएं, क्या करें क्या ना करें, नए वस्त्र पहने, नई चूड़ियां पहने कि ना करें। बहुत सारी ऐसी माताएं बहनें हैं जिनको समझ में नहीं आता है कि उनको क्या करना चाहिए। तो दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपकी सारी शंकाओं का जो जवाब है वो देने वाली हूँ, सारी समस्याओं का जो समाधान है वो करने वाली हूँ। आपको पूजा करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए, अगर आपको तीन दिन हुए हैं, पाँच दिन हुए हैं या उसी दिन आया है तो आपको करवा चौथ की पूजा जो है वो करनी चाहिए। कथा सुननी चाहिए कि नहीं सुननी चाहिए, भगवान जी के मंदिर में आपको प्रसाद है जो चढ़ाना चाहिए कि नहीं चढ़ाना चाहिए, अपने पति की पूजा करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए, जो श्रृंगार है वो करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। सारे सवालों का जवाब आज के वीडियो में मैं देने की कोशिश करूंगी दोस्तों। तो आज का जो वीडियो है बगैर स्किप किए हुए पूरा जरूर सुनिए और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चलिए अब मैं आपको बता देती हूँ कि आपको करवा चौथ की जो पूजा है वो पीरियड्स में करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए। दोस्तों जो पीरियड्स है वो एक बायोलॉजिकल है, वो एक प्रकृति का नियम है। वो मासिक चक्र जो है वो 28 दिन का, वो आपको आना ही आना है, इसको कोई बदल ही नहीं सकता है। ये जो मासिक धर्म है, पीरियड्स, महामारी जो है, ये तो आएगा ही आएगा, क्योंकि दोस्तों इसको कोई रोक ही नहीं सका है। ये एक भगवान परमात्मा की एक देन है। लेकिन दोस्तों शास्त्रों के हिसाब से आपको पूजा करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए, आज के वीडियो में यही बताने वाली हूँ। अगर दोस्तों आपको पीरियड्स आया है जिस दिन आप करवा चौथ कर रहे हैं, सुबह आपने पूजा का संकल्प ले लिया है और उसके बाद आपका पीरियड्स जो है वो शुरू हो गया है, तो आपको क्या पूजा करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए, या आपको तीन दिन, पाँच दिन, सात दिन हो गए हैं तो आपको पूजा करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए। मतलब आपने आज जैसे मान लीजिए चौबीस तारीख को आपका करवा चौथ है, उसी दिन सुबह आपने संकल्प लिया है, भगवान की पूजा की है, स्मरण किया है, उसके बाद आपका जो पीरियड्स है वो आ गया, तो आपको क्या करना चाहिए? आपको दोस्तों व्रत करना चाहिए, क्योंकि आपने संकल्प ले लिया है सुबह और आपको ये जो व्रत है ये करना ही करना चाहिए। लेकिन दोस्तों अगर आपको पीरियड्स आ गया है तो आपको जो हमारे शास्त्र हैं उनके हिसाब से आपको मंदिर की सीढ़ियां तक में प्रवेश नहीं करना चाहिए। आपको भगवान जी जो हैं वो नहीं छूने चाहिए, मंदिर को हाथ नहीं लगाना चाहिए, भगवान से थोड़ी दूरी बना कर रखना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि आपकी परछाई भगवान जी को नहीं जानी चाहिए पीरियड्स के दौरान। तभी दोस्तों बहुत जगह आपने देखे होंगे जो भगवान जी की मूर्ति है, जो आपका मंदिर है, वो एकदम से एकांत में बनाया जाता है। बहुत सारी माताएं बहनें हैं पीरियड्स के दौरान खाना भी नहीं बनाती हैं, लेकिन पूजा की मैं यहाँ पे बात कर रही हूँ तो आपको पूजा नहीं करनी चाहिए, भगवान जी के पास नहीं जाना चाहिए। और मैं तो ऐसे बोलूँगी कि आपको मंदिर की सीढ़ियों पे भी प्रवेश नहीं करना चाहिए, लेकिन आपको व्रत करना चाहिए। और दोस्तों आपको व्रत करने के बाद, जैसे मान लीजिए आपने व्रत जो है वो स्टार्ट कर दिया है, अब आपको शाम को क्या करना चाहिए, आपको जो आपने कैलेंडर लिया है, जो आपने भगवान जी की प्रतिमाएं लगा के रखी हैं, उनकी आपको पूजा नहीं करनी चाहिए, लेकिन आपको अपने पति की पूजा करनी चाहिए। पति की आपको पूजा करनी है, आपको श्रृंगार करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, क्योंकि बहुत सारी हमारी माताएं बहनें हैं, हमारी बड़ी बहनें, छोटी बहनें, हमारी माताएं बहनें बहुत सारे ऐसे सवाल करती हैं कि ये बता दीजिए दीदी कि जो हमारे श्रृंगार हैं, जैसे मान लीजिए आलता है, मेहंदी है, सिंदूर है, बिंदी है, इनको लगाना चाहिए कि नहीं लगाना चाहिए। तो मैं आपसे यहाँ बोलना चाहूँगी कि आप सारा श्रृंगार कर सकते हैं, बस जो शादी में जब हम शादी होती है हमारी, तो जो येलो कलर का, जो पीले कलर का जो सिंदूर है वो हमारे मत्थे पे लगाया जाता है, हमारी जो मांग है वो भरी जाती है, वो सिंदूर आपको करवा चौथ पे पीरियड्स के दौरान नहीं लगाना चाहिए। लिक्विड वाला भी बाजार में बहुत आसानी से मिल जाता है, आप वो जो सिंदूर है वो आप लगा सकती हैं। पैरों में आपको आलता नहीं लगाना चाहिए पीरियड्स के दौरान, आप यहाँ पे मेहंदी लगा सकती हैं।
बाकी आपको क्या नहीं करना चाहिए दोस्तों, आपको एकदम से जैसे मान लीजिए कोई चूड़ियां हैं, हम तुरंत लेके आए हैं नई और पीरियड्स के दौरान नहीं पहननी चाहिए, और नई जो साड़ी है वो नहीं पहननी चाहिए। नई का मतलब ये नहीं है कि आपने जो एक दो बार पहन रखी है वो साड़ी नहीं पहन सकते, ऐसा नहीं। मान लीजिए कि एकदम नई साड़ी है, आप करवा चौथ के लिए पहली बार लेके आए, पहली बार आप करवा चौथ में पहनने वाले थे, लेकिन पीरियड्स आ गया, इस वजह से आप नहीं पहन रहे हैं, तो वो साड़ी आप नहीं पहनेंगे। आपके पास एक दो बार की पहनी हुई कोई साड़ी रखी है, उसी के सेट की चूड़ियाँ रखी हैं, तो आप वो साड़ी पहन सकते हैं, वो चूड़ियाँ पहन सकते हैं। कोई भी अगर आपके मन में दुविधा होती है इन सबको पहनने में, तो कोई भी दुविधा मत कीजिए, इस तरीके से आप पहन सकते हैं। बस जैसे मैंने बताया कि आपको आलता जो है वो और आपको सिंदूर येलो वाला, चाहे आप येलो वाला या आप सूखा वाला रेड वाला भी, सूखा सिंदूर आपको नहीं लगाना चाहिए पीरियड्स के दौरान। आप लिक्विड वाला लगा सकती हैं। और आप जो मैंने जैसे बताया कि जो चूड़ियाँ जो साड़ी हैं वो कुछ इस तरीके से जैसे मैंने बताया उस तरीके से पहन सकती हैं। आपको चंद्र भगवान का जो अर्घ है वो नहीं देना है। मान लीजिए बहुत सारी माताएं बहनें जो हैं वो समूह में पूजा करती हैं, मतलब दो चार छः लोग इकट्ठा होकर पूजा करती हैं, और अभी बहुत कम देखने को मिलता है, लेकिन कहीं कहीं अभी रीति रिवाज है, दो चार देवरानी जेठानी जो हैं वो मिलके पूजा करती हैं। तो आप अपना जो अर्घ है अपने नाम से उन उनके हाथ से दिला सकते हैं। और जो अपना अच्छत है, जो भी पूजा की सामग्री है, जो भी फल है, वो आप उनसे अर्पित करवा दीजिए, कोई भी प्रॉब्लम कोई भी दिक्कत जो है वो नहीं होगी। उसके बाद आपको चंद्र भगवान के दर्शन कर लेने हैं और जहाँ पे कथा हो रही है थोड़ी सी दूरी बना के आप जो कथा है वो आप सुन सकती हैं। और आप अपना जो सामान है, जो भी पूजा का सामान है, जैसे मान लीजिए समूह में पूजा कर रही हैं तो आपके घर में जो भी बुजुर्ग हैं, जो भी बच्चे हैं, जो भी बुजुर्ग हैं, आपके हस्बैंड हैं, वो आप पूजा की सामग्री वहीं पे रखवा दीजिए। और जितनी भी माताएं बहनें आपके साथ में पूजा कर रही हैं उनमें से किसी से अपना जो प्रसाद है वो चढ़वा दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। आप चंद्र भगवान के दर्शन कर लीजिए, उसके बाद अपने पति की पूजा कर लीजिए और जो व्रत है वो पूर्ण कर लीजिए। अच्छा, बहुत सारी माताएं बहनों का ये भी सवाल आता है कि करवा चौथ का कैलेंडर हम ले आए हैं, पूजा नहीं कर पाए तो क्या करना चाहिए। तो आपको अगर आपने कैलेंडर ले लिया है तो आपको जैसे ही आपका मासिक चक्र जो है वो खत्म होता है, आपके बाल वाल धुल जाते हैं, तो आपको कैलेंडर को भगवान जी के पास चिपका के पूरी विधि विधान से पूजा करनी चाहिए अपने भगवान जी की भी और कैलेंडर की भी। ऐसा करने से आपका जो पूजन विधि पूरा नहीं हुआ था वो पूरा हो जाएगा और आपकी करवा चौथ की जो पूजा है वो भी पूरी मानी जाएगी। तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आज के वीडियो से आपके मन की जितनी भी शंकाएं थीं वो दूर हो गई होंगी। फिर भी अगर आपके मन में कोई भी शंकाएं चल रही हैं, कोई भी प्रश्न है, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मैं आपके सारे सवालों का जवाब देने की पूरी कोशिश करूंगी दोस्तों। और आज का वीडियो मैं यहीं पे समाप्त कर रही हूँ। जय माता दी दोस्तों।